नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने favourite YouTube channel Three Little Tutor में। दोस्तों, हमारे चैनल पर आपको केंद्रीय विद्यालय एडमिशन से जुड़ी सभी महत्वपूर्ण जानकारियां पिछले वर्ष से ही वीडियोस के माध्यम से टाइम टू टाइम दी जा रही हैं। दोस्तों, हमारा इस बार भी यही प्रयास है कि आने वाले सत्र यानी कि 2022-23 में 28 फरवरी 2022 से जो एडमिशन स्टार्ट होने वाले हैं उससे संबंधित सभी महत्वपूर्ण जानकारियाँ आपको टाइम टू टाइम दी जाए। दोस्तों, इसी संबंध में हम कई तरह की वीडियोस टाइम टू टाइम ला रहे हैं और दोस्तों ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, जैसे कि आप लोग को पता है कि केंद्रीय विद्यालय संगठन ने केंद्रीय विद्यालयों में एडमिशन के लिए, देश भर के केंद्रीय विद्यालयों में एडमिशन के लिए class 1 में या इससे ऊपर की जो क्लासेस हैं उसमें एडमिशन के लिए ऑफिशियल शेड्यूल जारी कर दिया है, ऑफिशियल नोटिस जारी कर दिया है। और दोस्तों, इसके साथ ही साथ जब भी केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन होते हैं तो उससे संबंधित केंद्रीय विद्यालय एडमिशन से संबंधित एक ऑफिशियल गाइडलाइन भी केंद्रीय विद्यालय संगठन द्वारा उसकी अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी की जाती है। आपके सामने वही केंद्रीय विद्यालय संगठन द्वारा जारी की हुई ऑफिशियल एडमिशन गाइडलाइन है जो 2022-23 सत्र के लिए है। दोस्तों, इस बार केंद्रीय विद्यालय की ऑफिशियल एडमिशन गाइडलाइन में कुछ महत्वपूर्ण चेंजेस किए गए हैं। ये आपके बच्चे के एडमिशन पर बहुत ज़्यादा प्रभाव डालेंगे। तो दोस्तों, ये आपको जानना बेहद ज़रूरी है कि ये जो चेंजेस हुए हैं ये क्या हैं। आगे इस वीडियो में मैं एक एक करके वो सारे चेंजेस आपको बताऊंगा कि क्या चेंजेस हुए हैं इस बार। तो चलिए सबसे पहले आगे बढ़ते हैं और इस ऑफिशियल गाइडलाइन में आपको एज से रिलेटेड क्या चेंजेस किए गए हैं उसको मैं आपको बताता हूं। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं एलिजिबल एज फॉर एडमिशन, यानी कि एडमिशन के लिए उम्र की पात्रता क्या है, एलिजिबल एज फॉर एडमिशन। यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा है a child must be six year old as on thirty first March in the academic year in which admission is sought for class 1। Child born on first April should be considered. तो दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं कि पहले जो class 1 में एडमिशन के लिए मिनिमम एज थी वो 5 साल थी, लेकिन इस बार जो मिनिमम एज है वो 5 साल से बढ़ाकर 6 साल कर दी गई है। तो आपका बच्चा class 1 में एडमिशन के लिए उसकी एज कम से कम 6 साल होनी चाहिए 31 मार्च 2022 को। जो बच्चा 1 अप्रैल को पैदा हुआ है वो भी कंसीडर किया जाएगा। तो दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं the minimum and maximum age limit for admission in Kendriya Vidyalaya in various classes given below. दोस्तों, आप देख सकते हैं कि class 1 और क्लास 2 में एडमिशन के लिए जो एज है वो सेम है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मिनिमम एज जो 31 मार्च 2022 को आपके बच्चे की होनी चाहिए class 1 में एडमिशन के लिए वो 6 साल होनी चाहिए, और जो मैक्सिमम एज होनी चाहिए वो 31 मार्च 2022 को आपके बच्चे की class 1 में एडमिशन के लिए वो 8 साल होनी चाहिए। यानी कि आपके बच्चे की जो एज है वो 6 से 8 साल के बीच में होनी चाहिए अगर आप अपने बच्चे का केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन करवाना चाहते हैं तो class 1 में। तो इसके साथ ही साथ क्लास 2 में करवाना चाहते हैं तो भी आपके बच्चे की जो एज है वो 6 साल से लेके क्लास छः साल से लेके 8 साल के बीच में होनी चाहिए। तो दोस्तों, आप अपने बच्चे की एज निकाल सकते हैं अपने डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से।
अगर आपके बच्चे की एज छः साल से आठ साल के बीच में है तो आपका बच्चा एलिजिबल है। अगर आपके बच्चे की एज छः साल से कम है या फिर आठ साल से ज़्यादा है तो आपका बच्चा class 1 और क्लास टू में एडमिशन के लिए पात्र नहीं है, एलिजिबल नहीं है। इस केस में आपके बच्चे का class 1 और क्लास टू में एडमिशन नहीं हो पाएगा। तो दोस्तों ये बहुत ही महत्वपूर्ण चेंज किया गया है, ये आपको जान लेना बेहद ज़रूरी है। ये चेंज किस लिए किया गया है ये भी मैं आपको बता दूं। तो दोस्तों आपको पता है कि इस वर्ष से न्यू एजुकेशन पॉलिसी यानी कि नई शिक्षा नीति लागू की है। ये जो नई शिक्षा नीति है ये 2020 की है। तो दोस्तों इस साल से नई शिक्षा नीति लागू हुई है सभी विद्यालयों में, कॉलेजों में। तो उसको ध्यान में रखते हुए जो class 1 की जो मिनिमम एज थी एडमिशन के लिए उसको पाँच साल से बढ़ाकर छः साल कर दिया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि स्टार लगा के लिखा भी हुआ है, as per mandate of N E P two thousand twenty entry age for class one has been revise to six plus years with effect from academic session two thousand twenty three। तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर, यहाँ पर लिखा गया है कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी के हिसाब से जो class 1 में एंट्री एज है वो रिवाइज की गई है, वो बदल दी गई है, वो छः साल के प्लस होनी चाहिए। ये जो इफेक्ट होगा ये एकेडमिक सेशन 2022-23 से लागू होगा। तो दोस्तों न्यू एजुकेशन पॉलिसी को ध्यान में रखते हुए ये चेंजेस लाए गए हैं। अब दोस्तों एक और इम्पोर्टेंट यहाँ पर स्पेशल प्रोविज़न दिया गया है, तो वो भी मैं आपको बता दूं। तो आप देख सकते हैं कि ये, ये स्पेशल प्रोविज़न वाला कॉलम है आपके सामने, पार्ट बी स्पेशल प्रोविज़न। तो स्पेशल प्रोविज़न में एक पॉइंट बढ़ाया गया है इस बार, जो official गाइडलाइन है उसमें। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये बताना बेहद ज़रूरी है। तो दोस्तों इसलिए मैं आपको यहाँ पर बता दे रहा हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो यहाँ पर ये वाला पॉइंट है, children orphaned due to COVID nineteen will be considered for admission over and above the class strength under PM cares for children scheme. The admission will be done on the basis of list given by district magistrate of the concerned district, subject to ten children per KV and maximum two children per class. These children will be exempted from payment of fees, जैसे कि tuition fees, computer fund and VVN from class one to twelve. तो दोस्तों दुर्भाग्यवश जो बच्चे अनाथ हो गए हैं कोविड नाइन्टीन की वजह से, जिन बच्चों के माता-पिता की मृत्यु हो गई है, तो ऐसे बच्चों को ओवर एंड अबव यानी कि क्लास स्ट्रेंथ के ऊपर भी एडमिशन मिलेगा under PM care for children scheme, या प्रधानमंत्री केयर चिल्ड्रन स्कीम के अंतर्गत उनको केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन मिलेगा। ये जो एडमिशन होंगे ये इस आधार पे होंगे कि जो उस ज़िले के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट यानी कि डीएम होंगे वो एक लिस्ट देंगे और जो लिस्ट में दस बच्चे होंगे पर केवी, मतलब एक केंद्रीय विद्यालय में वो दस बच्चों की लिस्ट दे सकते हैं, मैक्सिमम दो बच्चे एक क्लास में वो दे सकते हैं। तो ये बच्चे जो हैं इनको किसी तरह की फ़ीस नहीं देनी पड़ेगी, ना ही इनकी ट्यूशन फ़ीस लगेगी, ना ही इनका विद्यालय विकास निधि लगेगा, ना ही इनका कंप्यूटर फंड लगेगा, किसी तरीके का जो है इनका फ़ीस नहीं लगेगा। class 1 से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक जिस भी क्लास में उनका एडमिशन होता है उस क्लास से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक उनका कोई भी फीस नहीं लगेगा। तो ये एक स्पेशल प्रोविज़न दिया गया है केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन के लिए। तो दोस्तों ये एक इम्पोर्टेंट चेंजेस था इस केंद्रीय विद्यालय की ऑफिशियल गाइडलाइन में। और एक और मैं आपके साथ चेंजेस जो हुआ है वो मैं शेयर करना चाहता हूँ। यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि दोस्तों जो पी एस यूज़ होते हैं, जो ऑटोनॉमस बॉडी और पी एस यू होते हैं, इनमें काम करने वाले एम्प्लॉय को प्राथमिकता दी जाती है। तो चाहे सेंट्रल के पी एस यू हों, सेंट्रल के P S, P S U को सेकंड प्रायोरिटी दी जाती है और स्टेट के पी एस यू को फोर्थ प्रायोरिटी दी जाती है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि इसमें एक पॉइंट लिखा हुआ है, organisation which are fully financed by government और where the government share is more than fifty one percent would be deemed to be autonomous bodies public sector undertaking. तो यहाँ पर पहले ये था कि जो हंड्रेड परसेंट ऑटोनॉमस बॉडी या फिर पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग थे जिसमें गवर्नमेंट का शेयर हंड्रेड परसेंट रहता था वो कंसीडर किए जाते थे। लेकिन अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ऐसे सारे वो ऑटोनॉमस बॉडीज़ या पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग जिसमें गवर्नमेंट का जो शेयर है वो फिफ्टी वन परसेंट से ज़्यादा है, तो वो सारे जो है ऑटोनॉमस बॉडी और पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग के अंतर्गत आएंगे। तो आप इस हिसाब से आप देख लीजिए, अगर आप इस तरह के ऑटोनॉमस बॉडी या फिर पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग में काम करते हैं जहां पर गवर्नमेंट का शेयर इक्यावन परसेंट से ज़्यादा है तो आप जो है एलिजिबल होंगे। अगर सेंट्रल का है वो तो आपकी सेकंड प्रायोरिटी लगेगी, अगर वो स्टेट का है तो आपकी फोर्थ प्रायोरिटी लगेगी। तो दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट चेंजेस थे जो केंद्रीय विद्यालय की ऑफिशियल गाइडलाइन में किए गए थे। उम्मीद करते हैं कि ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। समझ में नहीं आई हो तो आप कमेंट करिएगा दोस्तों, हम आपके कमेंट का रिप्लाई करने का ज़रूर कोशिश करेंगे। वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा क्योंकि सारी इंपॉर्टेंट वीडियो आपको टाइम टू टाइम मिलेंगी। प्रेस द बेल आइकन, घंटी वाला निशान ज़रूर दबाइएगा ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपसे छूटे ना। दोस्तों मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।